नमस्कार मित्रों, डेजायर पॉइंट चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूँ अमे दूबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कक्षा दश हिंदी के दूसरे पाठ धनुष भंग काध्यन करेंगे जिसके रचनाकार गोश्वामी तुलसी दास हैं इस वीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा प्रामिस करता हूँ कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआ होने वाला है यानि बहुत ही बारीकी से और बहुत सरल सब्दों में मैं आज आपको ये चैप्टर पढ़ाने वाला हूँ और आज के बाद ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आशान हो जाएगा तो इस बीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले चैप्टर के नाम की बात करें तो इसका नाम है धनुश भंग आप सबको इस नाम को चल गया होगा कि ये अध्याय किस बारे में है तो ये अध्याय स्री राम चरित मानश शे लिया गया है ठीक है और इसमें द्रिश्य कौन सा है धनुश भंग का यानि शीता श्वयंबर में राजा जनक ये प्रण कर लेते हैं कि जो कोई भी इस धनुश को तोड़ेगा उश अधि धनुश भंग का चित्रन यहां पर किया गया है ठीक है तो चलिए पहला हमारा दोहा है कि उदित युदैगीरी मंच पर रघुबर बाल पतंग विक्षे शंत शरोज शब हरशे लोचन भ्रेंग तो इसका मतलब यहां पर इसका प्रसंग कुछ इस तरह से हो जाएगा कि जब गुरु विश्वामित्र की आज्याशे भगवान श्री राम धनुश तोड़ने के लिए मंच से उठकर खड़े होते हैं तो उस शमय जो उनकी शोभा थी जो उनकी शुन्दरता थी उसका वर्णन यहां पर किया गया है तो गोश्वामि तुलसीदास जी कहते हैं क्या कहते हैं कि उदित मतलब उदय होना उदय गीरी मतलब उदयाचल परवत यानि जिस परवत पर शुर्य की किरने सबसे पहले पढ़ती हैं वो है उदयाचल परवत मंच पर यानि मंच आप सब जानते हैं मंच रगवर मतलब भगवान श्री राम बाल पतनक मतलब बाल शुरिय शुवा के शुरिय अपनी शुरिय अपनी बालले आवस्ता में होता है तो उसको बोलते हैं प्राता कालिकाशूर्य या फिर बाल शूर्य या फिर बालक शूर्य तो गोर्श्वामी तुलसीदाजी कहते हैं कि जब भगवान श्री राम शीता श्वयंबर में शभा में गुरु विश्वामित्र की आग्या प्राप्त करके धनुस तोड़ने के क्यायभास श्री प्रतीत हो रही थी जैसे मंच पर मंच रूपी उदयाचल परवत रहुच परत्री मतलब परवत जैसे मानों मंच रूपिया अधय चल परवत पर रमभर स्रिराम रूपी बाल पतंग बाल शूर्य का उधित उधय हो गया हो क्लेश याज़िज ये आगे की श्री राम शीता श्वयंबर में शभा में गुरु विश्वामित्र की आग्या प्राप्त करके धनुष भंग के लिए मंच से उठे तो उनकी शोभायशी प्रतीत हो रही थी जैसे मंच रूपी उद्या चल परवत पर श्री राम रूपी बाल शूर्य का उदय हो गया हो आगे बिकसे संत सरोज सब शंत सब वहाँ पर उपस्थित जितने संत थे वो शभी शरोज मतलब कमल रूपी बिकसे मतलब खिल उठे तो वहाँ पर उपस्थित अर्थात जिसे देखकर श्वयंबर शभा में उपस्थित संत रूपी शरोज शंत रूपी कमल पुष्प बिकस कहले उठें तो जिसे देख कर शंत रूपी कमल को मुष्प खिल ऊठें को अब हरसी लो चन भिंग यह सब तो बता दिया था नया सभी टो हरसी लो चन भ्रेंग भ्रेंग मतलब भावरे लोचन मतलब नेत्र और उन् helped उनके नेत्र रूपी भावरे हर से हर्शित हो गए हो, प्रशन नहों गए हो अर्थार यह बताया जा रहा है कि जब श्री राम मंच से उठकर खड़े हुए तो उस शमय श्वयंबर शभा में उपर थे सभी लोग हर्शित हो गए सभी लोग प्रशन हो गए रिवीजन कर ले तो सबसे पहले आपको रिवीजन करने से पहले आपको ये लिखना होगा कि तुलसिदास जी कहते हैं कि जब भगवान श्री राम स्वयंबर सभा में गुरु विश्वामित्र की आग्या प्राप्त करके धनुस तोड़ने के लिए मंच से उठे तो उनकी शोभा ऐसी प्रतीत हो रही थी जैसे मंच रूपी उद्याचल परवत पर श्री राम रूपी बाल शूर्य का उद्य हो गया हो जिसे देखकर शंत रूपी कमल पुष्प खिल उठे और उनके नेतर रूपी भवरे प्रशन हो गये हो अर्थात जब श्री राम मंच से खड़े हुए तो उस शमय श्वयंबर शभा में उपस्थित सभी लोग हर्सित हो उठे अब आगे चलेंगे अब न्रिपा ने मतलब वहाँ पर जो उपस्थित राजा थे उनको न्रिप कहा गये अन्रिप मतलब राजा हम लोग बचपन से जानते हैं कि यहीं मतलब राजाओं की आशा आशा थी सब राजाओं को यह आशा थी कि हम धनुष तोड़ लेंगे तो सीता से हमारा विवा हो जाएगा ना तो उनकी आशा निशी नाशी नाश हो गया नश्ट हो गया अर्थात तुलसी दास जी कहते हैं कि जब श्री राम धनुष तोड़ने के लिए मंच से उठे तो सोयंबर सभा में उपस्थित सभी राजाओं की सीता को पाने की आशा या फिर मनो कामना नासी नश्ट हो गई बचन नखट अफलीन प्रकासी बचन अब बचन वो लोग बड़ी बाते कर रहे थे क्या रहे यह धनुस इसको तोर डालेंगे फोर डालेंगे मरोर डालेंगे लंबी लंबी फेक रहे थे वहाँ पे बड़ा भावकाल बना रहे थे लेकिन जब भगवान राम खड़े हो गये पहली लाइन में हमने पढ़ा कि कभी कहते हैं कि जब भगवान स्री राम धनुष तोड़ने के लिए मंच से उठे तो स्वयंबर सभा में उपस्थित सभी राजाओं की शीता को पाने की मनो कामना नश्ट हो गई अब बचन नखत अवली इन प्रकाशी और उनके बचन रूपी नखत का अवली शमूह और उनके बचन रूपी तारों का शमूह चमकना बंद हो गए अर्थात वीशभी चुप हो गए अमानी महीप कुमद सकुचाने मानी मतलब अभिमानी घमंडी वहाँ पर जो महीप थे महीप मतलब मानी महीप मतलब राजा और मानी मतलब अभिमानी जो राजा थे ठीक है और वहाँ पर जो अभिमानी राजा थे कुमद सकुचाने कुमद कुमद का मतलब कुमद एक पर होता है जब शुर्योदय होता है तो वो शिकुड जाता एकदम से तो भगवान राम का उदे शुर्योदय की भात हुआ है ना तो कुमुद शिकुड जाता है तो क्या हो रहा है कि मानी महीप वहाँ पर जो अभिमानी कुमुद रूपी राजा थे मानी कुमुद महीप वह कपटी उलू की थाराओ लुकाने चिप गए शुर्योदे ने पर उलु छुप जाता है पूरी रात तो वह उरता रहता है रात को उसको दिखाई देता है लेकिन दिन होते ही वह कहीं न जाकर चिप जायेगा कि कहीं कोई साप आकर उसका सिकार नहीं कर ले या फिर कोई बिल् श्री लाइन का मतलब हमने क्या पढ़ा कि श्वयंबर शभा में जो अभिमानी कुमद रूपी राजा थी वो शक जा गए भगवान श्री राम को देखकर मुर्जा गए अकपटी भूप उलूक लुकाने और कपटी उलू की तरह और कपटी उलू की तरह लुका गए लुकान उल्लू की भाती छिप गए अभय विशोक कोक मुनी देवा कोक का मतलब होता है चकवा चकवी चकवा चकवी पच्छी जब रात होते हैं तो वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं जिसके वज़ा से वो सोक में डूब जाते हैं तो कहने का मतलब यहां पर कोक का मतलब जिस प्रकार रात होने पर चकवा चकवी और एक दूसरे से अलग होने की वजह से शोक में डूब जाते हैं ठीक उशी प्रकार शभा में उपस्थित सभी मुनी और देवता शोक में डूबे हुए थे परंतु भै विशोक परंतु श्री राम को देख कर वो विशोक हो गये अर्थात उनका दुख शमाप्त हो गया अर्थात जब उन्होंने देखा कि भगवान राम धनुस तोड़ने के लिए खड़े हो गये हैं तो भै विशोक तो उनका दुख शमाप्त हो गया बर्षए शुमन जनाव है शेवा और अपनी शेवा जनाने के लिए अर्थात अपनी शेवा दिखाने के लिए बर्षए शुमन वो पुष्प बर्षाने लगे अर्थात श्री राम को देखकर शभा में उपस्थित सभी जन पुष्पों की वर्षा करने लगे जनावाई शेवा मतलब जैसे भी आप किसी जैसे कोई मंत्री वगएर आता है तो पुस्पों की माला पहनाते हो उसको यानि भाई आपकी शेवा आज़ता रहे हैं यहाँ पर की आपका बड़ा सम्मान है तो जनावाई का मतलब प्रकट कर रहे हैं वो सब ठीक है शेवा यानि अपनी शेवा प्रकट कर रहे हैं तो इसको साइलेंट कर देंगे इसका कोई मतलब नहीं है ठीक है फूलों की वर्षा करने का मतलब सिधा सिधा यही हो जाता है कि वो सब भगवान को देखकर प्रशन हो गये हैं और वो जो कारे करने जा रहे हैं उसके लिए वो अपनी शेवा प्रदर्सित कर रहे हैं प्रकट कर रहे हैं ठीक है तो बर्शे शुमन इसका सीधा सीधा मतलब जनावई शेवा बर्शे शुमन जनावई शेवा तो जनावई शेवा को मतलब होता है प्रकट कर रहे है ठीक है सेवा मतलब सेवा ठीक है तो इसको हम साइलेंट कर लेंगी हम बरसे शुमन यानी राम को देखकर भगवान स्री राम को देखकर शभा में उपस्थित सभी लोग फूलों की वर्षा करने लगे तो तीसरी लाइन का मतलब हमने क्या पढ़ा हमने पढ़ा कि कोक कोक मतलब कि जिस प्रकार रात होने पर चकवा चकवी पच्छी एक दूसरे से अलग होने के कारण शोक में डूब जाते हैं ठीक उसी प्रकार सभा में उपस्थित सभी मुनी और देवता भी शोक में डूबे ह हुए थे लेकिन जब उन्होंने देखा कि भगवान श्री राम धनुस तोड़ने के लिए उठ खड़े हुए हैं तो भय विशोक तो उनका दुख शमाप्त हो गया अब बर्श हिशुमन जनाव हिशेवा अर्था श्री राम को देख कर श्रभा में उपस्थित सभी लोग चर्णों की बंदि बंदना करके शहित अनुरागा बड़े प्रेम से बड़े प्रेम पूर्वक तो गुरु गुरु विश्वामित्र अर्थात भगवान श्री राम गुरु विश्वामित्र के पद चर्णों की अनुरागा प्रेम पूर्वक बंदि वंदना करके अर्राम मुनिन मतलब अन्यशभी मुनियों से और अन्यशभी मुनियों से सभामे पस्थित अन्यशभी मुनियों से आयश मागा आयश मतलब आग्या मागा मतलब मागी अनुमती मांगते हैं किसलिए धनुष भंग करने के लिए ठीक है, तो इसका मतलब गुरु पदबंद सहीत अनुरागा, इसका सीधा सीधा मतलब कि भगवान श्री राम, राम मुनिंस से रागमागा, यानी राम का मतलब हम पढ़ने गुरू अपने गुरु बिश्वा मित्र के पद चर्णों की प्रेम पूर्वक वन्दना करके, सभा में उपस्थित सभी मुनियों से धनुस तोड़ने के लिए या फिर धनुस भंग करने की अनुमती मांगते हैं पूरा क्लियर हो गया आगे चलें श्राजय चले शकल जगश्वामी मत्तमंजुबर गंजर गामी चलत राम शब पुरन रनारी पुलक पूरी तन भैश शुखारी बंदी पितर शुकत शम्हारे जाओ कछपुन्य प्रभाव हमारे ताव शिवधान उप्राल के नाई तो रहू राम शवनेश गशाई यहाँ पर सहज ही चले सहज का मतलब ऐसे ही श्वाभावी के ही वहाँ पर उपस्थी जितने राजा थे ने वो बड़ी बड़ी बाते कर रहे थे तोड़ डालेंगे फोड़ डालेंगे लेकिन भगवान श्री राम ने कुछ नहीं का तो सहज ही चले सहज ही चल पड़े धनुष की ओर सहज ही चल पड़े सकल जग इस संपोर्ण जग के श्वामी श्वामी मालिक तो इस संपोर्ण जग के श्वामी भगवान श्री राम सहज ही यानि श्वाभावी के ही धनुष की ओर चल पड़े जैसे कोई मत्वाला मदमस्थ मन्जु शुन्दर बर कुंजर कुंजर मतलब हाथी गामी चलता है जैसे कोई मत्वाला मदमस्थ हाथी चलता है अर्थात इसको सिधा सिधा पढ़ेंगे कि एक मदमस्थ शुन्दर मतवाले हाथी की ही तरह इस शंपूर्ण जगत के श्वामी भगवान श्री राम धनुष की और श्वाभावी की ही गामी चल पड़े तो अब बात आती है कि इसको लिखेंगे कैसे तो इसको लिखने का तरीका ये है कि सहजें चले सकल जगत स्वामी शकल जगत स्वामी अथत शंपूर्ण जगत के स्वामी भगवान श्री राम अपने गुरु विश्वामित्र के चर्णों की वंदना करके और अन्यमुनियों से आग्या प्राव्त करके मत्मन्जु वरकुंजरगामी मस्त या फिर शुन्दर मत्वारे हाथी की भाती एक मस्त चाल से धनुष की ओर स्वाभाविक रूप से बढ़ रहे हैं ऐसे ही लिखिएगा पहले भी बताया था ना मैंने कि उन्होंने अपने गुरु को पद को बड़े ही प्रेम से अनुराग से बड़े ही प्रेम से उन्होंने बंदना की थी और सभी मुनियों से धनुष को तोड़ने की आग्या मांगी थी यह चीज यहां पर दिखानी पड बढ़ रहे हैं सब मतलब सब बढ़ रहे हैं पुलक मतलब रोमान्ची तो हो गए अतन उनके तन भय शुखारी अर्थात शुखी हो गया अर्थात शुख का अनुभाव करते हुए आनन्दित हो गये जिससे उनके तन उनका शरीर पुलक हो गया पुलक का मतलब जिससे उनका शरीर रोमांच से भर गया पुलक का मतलब होता है रोमांच से भरना ठीक है तो भगवान श्री राम को धनुष की ओर बढ़ते हुए देखकर जनक पूरी के सभी नर और नारी ऐसे भी लिख सकते हैं कि सभी इस्त्री और पुरुष भय शुखारी शुख का अनुभव करते हुए आनन्दित हो उठे जिससे उनके शरीर पुलक गया अर्थात जिससे उनका शरीर रोमांच से भर गया पुलक का मतलब होता है रोमांच अब बंदी पितर बंदी मतलब बंदना करना पितर मतलब अपने पितरों की पूरवजों की शुर देवताओं की शुकत संभारे और शुकत संभारे का मतलब होता है सुन्दर अच्छे कार्य या फिर एक वर्ड होता है पुन्य पुन्य जो होता है न वो अच्छे कामों को करने से अरजित होता है ठीक है तो यहाँ पर कहने का मतलब कि सभी नर नारियों ने अपने पितर अपने पूर्वजों शुर और देवताओं की वंदना की और शुकत सम्हाए और अपने पुन्यों का इस्मरण किया कि जो कच्छु पुन्य प्रभाव हमारे की हे प्रभू जो कच्छु कि यदि हमारे द्वारा किये गए पुन्य का कुछ प्रभाव हो हमारे अगर हमारे द्वारा किये गए पुन्य का तनिक भी प्रभाव हो तो जो कच्छु मतलब तनिक भी थोड़ा सा भी तनिक भी तो बं अपने पूर्वजों की अथात जनकपुरी के शभी नर्णारियों ने अपने पूर्वजों और देवताओं की वंदना करके अपने पुन्य कर्मों का इस्मर्ण किया कि यदि हमारे पुन्य का यानि हमारे द्वारा किये गए पुन्यों का कच्छु तनिक भी प्रभाव हो तो शिवधन को तो इस शिवधनुष को मिडाल की नाई मिडाल मतलब कमल की नाल तो कमल की नाल की नाई कमल की नाल के शमान ही तोरह तोर दे राम भगवान श्री राम ग गनेश गुसाई गनेश भगवान तो हे गनेश गुसाई तो भगवान श्री राम इस शिव धरुष को कमल की नाल की समान ही तोड़ दे या फिर तोड़ डाले थीक है तो यहाँ पर हमने यह दो लाइनों का अध्यन किया हमने यहाँ पर अध्यन किया कि जनकपुरी के सभी नर्नारियों ने अपने पूरवजों और देवताओं की वंदना की और अपने पुन्य कर्मों का अस्मरण किया कि यदि हमारे द्वारा किये गए पुन्यों का तनिक भी प्रभाव हो तो हे गनेश गुसाई भगवान श्री शक्षिन शमीप बोलाई श्रीता मा तुशनेह बश बचन कहाई भी लखाई तो यहाँ पर जब भगवान स्री राम मन्ज से उठकर खड़े होते हैं धनुस तोड़ने के लिए तो सीता जी की माता देखती है कि ये बालक तो बहुत छोटा है और बहुत सुन्दर भी है राम श्री राम अत्यनत सुन्दर और कोमल रूप वाले हैं जिसे देखकर यानि भगवान श्री राम को देखकर शीता जी की माता प्रेम समेट प्रेम मतलब केशात लखी मतलब देखती है तो प्रेम समेत लखी वादसल्य प्रेम का मतलब यहाँ पर वादसल्य प्रेम से है ठीक है लिख दिया है नीचे ताकि दिक्कत ना हो तो प्रेम समेत लखी जिसकी वज़ा से शीताग जी की माता वादसल्य प्रेम से भर कर उन्हें देखती है और भगवान श्री राम की कोमलत पर वो मुग्ध हो जाती है जैसे मा होती है उसका छोटा सा बच्चा हो छोटा सा बच्चा हो कोई हरकत कर रहा हो बहुत छोटा हो कोई शरारत कर रहा हो तो आप भी उसे गोद में उठा लेते हैं कितना अच्छा लग रहा है तो वात्सलिप्रेम जैसा वात्सलिप्रेम का मत शनेह बस बचन कहाई बिलखाई शमे सनेह मतलब इसनेह पूर्ण इसनेह पूर्ण यानि मा को इसनेह होता है न कोई छोटा सा बच्चा हो उसके उपर 500 कुंटन लाद दीजिए उसकी मा देखेगी तो आपको दुड़ा दुड़ा के मारेगी क्यों क्योंकि मा को अपने बच् कहाई वचन कहती है बात कहती है अथात कहने लगती है पहले रिवीजन करिए फिर आगे समझाओंगा कि रामई भगवान स्री राम बहुत सुन्दर और कोमल रूप वाले हैं अता शीता जी की माता वाच्चल्य प्रेम से भर कर उन्हें देखते हुए श्री राम की कोमलता पर मुख्ध हो जाती है और वो अपने शक्खियों को अपने पाश बुलाकर इस नेह पूर्ण विलाप करती हुई वचन कहती है अर्थात कहने लगती है क्या कहने लगते हैं ये जोड़कर आपको लिखना होगा क्योंकि बस इतना ही है तो क्या कहने लगती है ये जोड़क परंतु श्री राम तो बहुत कोमल है और उनका मन इसलिए भी ब्याकुल है कि जब इतने शूरवीर राजा इस धनुस को हिला नहीं पाए तो ये कोमल बालक इसे कैसे तोड़ेगा इतना लिख लिजिएगा ठीक है या तो आपने शिवधांग सीता स्वयंबर देखा होगा ध श्रीता का विवाहराम से हो जाए लेकिन जिस धनुस को इतने बड़े बड़े राजा हिला भी नहीं सके उसे ये कोमल बालक कैसे तोड़ेगा यही बचन कह रही है वो ठीक है तो हमने इस दोहे का मतलब क्या समझा हमने समझा कि भगवान श्री राम बहुत सुन्दर और को इस बुलाकर इशनेह पूर्ण विलाप करती हुई वचन कहती है अर्थात इसनेह पूर्ण विलाप करती हुई कहने लगती है कि उनकी मनो कामना भी यही है कि श्रीता का विवाहराम से हो जाए परंतु जिस धनुस को इतने शूर वीर राजा हिला भी नहीं सके उसे ये कोम बालक कैसे तोड़ेगा तो अब आगे चलेंगे शक्षब कौतुक देख निहारे जो कहावत है तु हमारे कोना बुझाई का है गुर्पाही ये बालक यसी हट भलनाही रावनवान छुवान ही चापा हारे शकल भूप करिदापा शोधन राज कुवर कर देही बाल मराल के बाल के वास्तों में यहां पर प्रसंग कुछ इस तरह से हो जाएगा कि सीता जी की माता भगवान स्री राम के कोमल सरीर को देखकर या भी भगवान स्री राम की कोमलता को देखकर बहुत चिंतित हैं कि जब इतने सक्ति साली राजा इस धन उसको नहीं हीला सके तो यह कौतुक मतलब होता है आश्यर यशे देखा निहारे का मतलब होता है देखने वाले हैं अब सीता जी की माता अपने शक्षियों से कहते हैं कि हे शक्षि जेव जो लोग कहावत कहलाते हैं हे तो हितैसी हमारे हमारे जो लोग हमारे हितैसी कहलाते हैं हितु मतलब हितैसी और क तहावर मतलब कहलाते हैं ये लोग जो हमारे हितैसी कहलाते हैं या फिर जो लोग हमारे हितैसी कहलाते हैं वो सभी तो कौतुक कौतुक मतलब तमाशा देखने वाले हैं वे सभी तो तमाशा देखने वाले हैं तो पहली लाइन का मतलब क्या है कि शीता जी की माता अपने शक् कोई ना बुजायी मतलब शमजहा कर ठीक हैं कहये कहता कोई नहीं बुजाकर समजहा कर कहता अर्था कोई भी नहीं समझाता गुर पाही गुरु मतलब गुरु विश्वा मित्र को पाही मतलब गुरु विश्वा मित्र को वही बात सीधा कि इन में से कोई भी गुरु विश्वा मित्र को बुझाई समझाने के लिए नहीं जाएगा या फिर नहीं जा रहा है कि ये बालक राम यानि कि राम अभी बालक है और ऐसी हट भल नहीं अर्थात और इस धनुस को तोड़ने के लिए ऐसी जिद ऐसी हट भरी नहीं अच्छी बात नहीं है अर्थात इस धनुस को बड़े बड़े योद्धा नहीं हिला पाए तो तुम कैसे तोड़ोगे तो इस लाइन का मतलब हमने क्या पढ़ा कि कोई भी इन में से कोई भी श्री राम के गुरु बिश्वा मित्र को समझाने के लिए नहीं जा रहा है कि ये राम तो अभी बालक है और इस धनुष को तोड़ने के लिए ऐसी हट करना अच्छी बात नहीं है रावन बान छुआ नहीं चापा चापा मतलब धनुष जिस धनुष को रावन रावन बान और बाना सुर्जे से वीर्यो धावन ने छुआ तक नहीं हारे शकल और हारे हार गय शकल शभी भूप राजा करीदापा दापा मतलब घमंड घमंड मतलब यनी घमंड हार जाना अर्थात उसको हिला भी नहीं पाए न सब लोग बड़ी बड़ी बाते कर रहे हैं कि तोड डालेंगे फोड डालेंगे लेकिन धनुषको हिला भी नहीं तो हारे शकल भूप और शभी बड़े बड़े पराक्रमी राजा करिदापा हारे अपना घमंड हार गए अर्थाथ शभी राजाओं का धनुष तोड़ने का घमंड तूट चुका है शोधनु उस धनुष को राजकुमार कर दे ही राजकुमार के कर दे ही हाथों में दे दिया है अर्थाथ उस धनुष को तोड़ने के लिए इस राजकुमार को भेज दिया है ठीक है तो ये प्रश्ण है एक तरह से कि सो धनुस धनुस को राजकुमार कर दे ही राजकुमार के हाथों में क्यों दे दिया है अर्थात इस धनुष को इस राजकुमार के हाथों में क्यों दिया है इसका मतलब ये है कि जब ये राजा नहीं तोड़ सके तो ये राजकुमार क्या तोड़ पाएगा ये प्रश्ण है उनके मन में तो रावण बाण छुआ नहीं चापा जिस चापा को जिस धनुष को रावण और बाणा शुरिजशे वीर्योधाओं ने छुवा तक नहीं और शकल भूप और शभी राजाओं का धनुश तोड़ने का घमंड तूट चुका है अर्थात सभी राजा अपनी हार मान चुके हैं तो इस धनुश को तोड़ने के लिए राज कुमार के हाथों में क्यों दे दिया है बाल मराल क्या बाल मराल बाल मतलब होता है बालक बच्चा मराल मतलब हंस का बाल मराल मतलब हंस का बच्चा क्या हंस का बच्चा मंदर ले ही मंदर मदराचल परवत मंदराचल परवत का नाम सुना होगा रमाड वगरा में इसका जिक्र मिलता है तो मंदराचल परवत मंदर लेही क्या बराबाल मराल क्या कोई हंस का बच्चा कभी मंदर लेही मंदराचल परवत उठा सकता है मंदर लेही मतलब मंदराचल परवत अलेही मतलब मदराचल परवत उठा सकता है, क्या कोई हंस का बच्चा कभी मदराचल परवत उठा सकता है, तो हमने इस लाइन को क्या पढ़ा, कि रावन बान चुआ नहीं चापा, जिस धनुष को रावन और बान असोर जैसे यो धाओ ने चुआ तक नहीं, और सभी राजा का धनुष को तोड़ने का घमंड तूट चुका है अर्थात सभी राजापनी हार मान चुके हैं तो फिर उस धनुष को तोड़ने के लिए राज कुमार के हाथों में क्यों दे दिया है अर्थात भगवान स्री राम के हाथों में क्यों दे दिया है प्रश्न पूछ रही अप क्योंकि भगवान राम अभी बच्चे हैं और बड़े बड़े वीर योद्धा इस धरुस को हिला भी नहीं सके तो ये बालक क्या हिला पायागा ये प्रश्न है उनके मन में ठीक है? क्लियर हो गया आगे चलते हैं एक एक लाइन क्लियर करता चल रहा हूं अब यहाँ पर भूप शयान प्रशकल सिरानी रानी कहती है कि भूप भूप पतलब होता है राजा अब रानी यानि सीता जी की माता कहती है रानी की भूप कि हमको लगता है कि राजा जो है ना ये सयानप इनकी सयानप सयानप का मतलब होता है सयानपन समझदारी शकल सारी की सारी सिरानी सिरा गई है समाप्त हो गई है रानी कहती है कि हमको ऐसा लगता है कि हमारे महराज जो ये राजा है जो जनक है राजा जनक की पुत्री थी सीता तो हमको ऐसा लगता है रानी अपनी सक्षी से कहते हैं कि हे शक्षी हमको ऐसा लगता है कि राजा की शारी शमजदारी शमाप्त हो गई है सयानव का मतलब होता है श्रमजदारी शिरानी मतलब शमाप्त हो जानी ठीक है अशक ही बिधी गती बिधी मतलब बिधाता की गती बिधाता की लेखनी को बिधाता की करनी को कच्छु जाती ने जानी कोई नहीं जानता कोई जानता ही नहीं कि जानी अतार कि वो क्या चाहते हैं थीक है इसका मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा हमारे थीक तो इस लाइन का मतलब हमने क्या पढ़ा कि राणी अपनी सकी से कहते हैं कि ये सकी हमको क्या चाहते हैं अर्थात हमें अब कुछ समझ नहीं आ रहा है बोली चतुर शकी मृदुबानी तभी बोली उनकी एक सकी जो है ना चतुर शकी एक बुद्धिमान सकी मृदुबानी बोली ठीक है तो इसका मतलब मृदु का मतलब होता है बड़े प्यार से मधुरवारी में बोली मतलब बोली चतुर शकी मतलब सकी जो है वह चतुर है यानि तभी उनकी चतुर शकी अर्थात उनकी एक सकी मृद्धिमानी मधुरवारी में बोली कहती है तभी उनकी एक चतुर शकी मधुरवारी में कहती है तेजवन्त की तेजवन्त तेजवन्त मतलब तेजवान लग मतलब छोटा, गनी, गनी का मतलब होता है गिनना, नरानी, नारानी, तो तेजवान व्यक्तियों की गरना छोटों में नरानी मत कीजिये रानी, हे रानी, तेजवान व्यक्ति चाहे लगुई हो, चाहे छोटा ही हो, अर्थात, तेजवान व्यक्ति चाहे उमर में छोटा ह की तब भी उसकी गिंती छोटों में नहीं करने चाहिए अरथा तब भी उसे छोटा नहीं मानना चाहिए क्लियर हो गया तो इस व्यक्ति भले ही उम्र में छोटा क्यों न हो उसे छोटा नहीं मानना चाहिए कहा कुम्भज कुम्भज का मतलब होता है कुम्भसे जन्मार्थात गड़ेश उत्पन होने वाला तो कहा कुम्भज अब कुम्भ से जन्मे थे अगस्त मुनी ठीक है अब गूगल पर सर्च कर लीजेगा अगस्त मुनी के बारे में तो उनका जन्म हुआ था कुम्भ से घड़े से तो कहा कुमभज, कहां कुमभ से, कहां घड़े से उत्पन होने वाले अगस्त मुनी, और कहां शिंधु अपारा, और कहां शिंधु मतलब होता है, शमुद्र अपारा मतलब होता है, अपार, और कहां अपार शमुद्र, कहां घड़ेशे उत्पन होने वाले अगस्त मुनी, और कहां अपार शमुद्र, शोशेव, शोख लिया, शोशेव मतलब शोख लिया, सुजसु, और उनका सुजसु, उनका जस, शकल संसार, संपोन, संशार में विद्मान है, तो शोशेव का अठात रिशी मुनी अगस्त ने अपने पराक्रम से उश अपार शमुद्र को शोषयो शोख लिया था इस सोषयो का मतलब शोख लिया था किसने सोख लिया था अगस्त मुनी ने कैसे सोख लिया था अपने पराक्रम से अब उसका सुजाशू और इसी वज़ा से उनका यस शारे शंशार में बिद्धमान है तो इस लाइन का मतलब हमने क्या पढ़ा कि कहा कुमभज कहा घड़े से उत्पन होने वाले मुनी अगस्त और कहा अपार शमुद्र अशोश्यू इस पर भी उश अपार शमुद्र को अगस्त मुनी ने अपने पराक्रम से शोख लिया यानि ऐसे पढ़ेंगे कि सोख लिया था और इसी वज़ा से उनका जश्र शंपूर्ण शंशार में बिद्धमान है रभी मंडल रभी का मंडल रभी मतलब शूर्य तो रभी मंडल देखने में लग लागा लग मतलब छोटा लागा मतलब लगता है शूर्य का घेरा देखने में छोटा लगता है लेकिन उदय तासू उसके उदय होने पर त्रिभुवन तीनों लोकों से तम अंधकार भागा भाग जाता है रभी का मंडल यानि शूर्य का मंडल शूर्य का घेरा देखने में तो छोटा लगता है परंतु उष्के उदय होने से अर्थात जब शूर्य उदय होता है परंतु उष्के उदय होने से तीनों लोकों का अंधकार भाग जाता है अर्थात तीनों लोकों का अंधकार दूर हो जाता है तो इसके आगे आप लिख देजेगा कि अर्थात शक्षी कह रही है कि आप भी श्री राम को छोटा मत समझिए मंत्र परामलागु जाशु बश बिधि हरी हर शुर शर्ब महामत गजरात गहु बशकर अंकुष खर्ब अब यहाँ पर ध्यान से समझिएगा यहाँ पर बताया गया है कि मंत्र के द्वारा कैसे देवता अपने नियंत्रण में आ जाते हैं और कैसे अंकुष के द्वारा हाथी वश में आ जाता है नियंत्रण की आ जाता है ठीक है इसका प्रसंग यह ही है तो अब देव शक्षी से मुझाते हुए कहती है कि हेरानी मंत्र परमलगू मंत्र जो मंत्र होता है वो परमलगू अत्यंत छोटा होता है अब सबसे छोटा मंत्र कौन सा होता है ओम का जिसे आप बोलते हैं ओम तो ओम का मंत्र शब से छोटा होता है लेकिन जब भी आप पूजा करते हैं तो सबसे पहल पहले ओम बोलेंगे फिर उसके बाद कोई मंत्र जोड़के बोलेंगे उसके आगे तो कहते हैं कि मंत्र परम लगु जो ओम मंत्र होता है ओम का मंत्र परम लगु अत्यंत छोटा होता है और जाशुबस इस पर भी वो बस में कर लेता है इस पर भी वो अपने आधीन कर लेता ह बिधी, हरी, हर, शुर, शर्व, हरी को, ब्रम्हा को, हर, शिवजी को, शुर, विश्णु भगवान को, शर्व और शभी देवताओं को हेरानी, ओम का मंत्र अत्यन्त छोटा होता है, इस पर भी वो ब्रम्हा, शिव और विश्णु और शभी देवताओं को, अपने वश में कर लेता है ठीक है, अब महामत्त गजरात, महामत्त मतलब मदमस्त हाथी, गजराज मतलब हाथी ही होता है, तो महामत्त गजरात यानि मदमस्त हाथी कहूं, तो हाथी को कहूं, यानि कहां मदमस्त हाथी, और उसको बस में कर लेता है अंकुष खर्ब, अंकुष यानि हाथी को नियंत् में रखने वाला उपकरण ठीक है तो खर्ब उस छोट वो छोटा सा अंकुस उस महान मदमस्त हाथी को अपने बश में कर लेता है तो हमने क्या पढ़ा हमने पढ़ा कि सीता जी की माता को उनकी शकी समझाते हुए कहती है कि हेरानी जिस प्रकार ओम का मंत्र अत्यंत छोटा हो लेकिन फिर भी वो ब्रह्मा शिव और विश्णु और शभी देवताओं को अपने वश में कर लेता है और मदमस्त मतवाले हाथी को भी अंकुष छोटा सा अंकुष अपने वश में कर लेता है अथा मदमस्त हाथी को वश में करने वाला अंकुष भी बहुत छोटा होता है अर्थार आप श्री राम को छोटा मत समझो वो उम्र में छोटे भले ही हो पर उनकी कोमलता पर आप मत जाओ वो धनुष को जरूर तोड़ देंगे ये दिलाशा दे रही है आप उनको ठीक है अगर आपको नहीं समझ में आप अशान सब्दों में कि मंत्र परमलगू रानी को समझाते हुए शकी कहती है कि हे रानी ओम का मंत्र अत्यन्त छोटा होता है पर ब्रह्म्हा, शिव, विष्णू और सभी देवता उसके वश्मे है उसी प्रकार महान मदमस्त हाथी को वश्मे करने वाला अंकुष भी बहुत छोटा होता है अर्थाथ आप श्री राम को छोटा मत समझिए वो उम्र में भले ही छोटे हो आप उनकी को मलता पर मत जाईए वो अवश्य ही धनुष तोड़ देंगे अगर यहाँ पर प्रसंग की बात करें तो बिभिन प्रकार की बाते बता कर सीता जी की माता की शखी उनको भगवान स्री राम की विल्टा का वर्डन कर रही है ठीक है वो कहते हैं कि काम देव काम मतलब काम देव कुशुम मतलब पुश्पो का धनु धनु का मतलब होता है धनुष शायक मतलब होता है बाण लीन्हे मतलब लिया हुआ है सिता जी की माता की शक्खी कहती है उनको समझाते हुए कि हेरानी काम देव ने फूलों का धनुश बाण लेकर शारे भूवन को शकल संसार को अपने बश में कर रखा है ठीक है? तो इसका मतलब हमने ये पढ़ा कि सीता जी की माता को उनकी शक्खी समझाते हुए कहती है कि हेरानी काम देव ने पुश्प का या फिर फूलों का धनुश बाण लेकर शंपोन शंशार को अपनी वश में कर रखा है अदेवी तजिव इसलिए हे देवी आप तज दीजिए त्याग कर दीजिए शंशे शंका का असजानी ये जानकर इसलिए हे देवी आप अपने मन की शंका का त्याग कर दीजिए तजी त्याग कर दीजिए शंशे असजानी यानि ये जानकर क्या जानकर कि काम देव ने तो फूलों का बार और धनुस लेकर पूरे संसार को अपने बस में कर रखा है वो भी पुश्प जो होते हैं लेकिन काम देव के बस में पूरा संसार है काम देव सबको अपने अनुसार चलाते हैं जो वो चाहते हैं वही होता है तो ये जान करके अर्थात जब फूरों से पूरे संसार को काबू में किया जा सकता है तो ये कोमल बालक भीवी धनुस को तोड़ सकता है तो अस जानी देवी तजेशंस है अर्थात सीधे सीधे बात अस जानी को सालेंट कर दीजिए यानि हे देवी तजेशंस है हे देवी आ आप अपने मन की शंका का त्याग कर दीजिए बंजब मतलब तोड़ डालेंगे इस धनुस को राम भगवान श्री राम सुनिये रानी रानी आप मेरी बात सुनिये या फिर रानी आप मेरी बात का विश्वास करिए भगवान श्री राम इस धनुस को अवश्य तोड़ डाले ठिक तो इस लाइन का मतलब हमने सिधा सिधा पढ़ा कि देवी तजे शंसय असजानी यानि इस पूरे का मतलब आपको लिखना है सिधा सिधा की हे देवी आप अपने मन की शंका का त्याग कर दीजिए मेरी बात का विश्वाश करिए भगवान राम इस धनुष को अवश्य तोड़ देंगे शकी बचन शुनी भयपर ती ती शकी बचन अर्थात रानी अपनी शकी के मुख से ऐसे बचन शुनकर भयपर ती थी भगवान राम की शम्ता पर विश्वाश हो गया अर्थात शक्खी वचन अपनी शक्खी से या फिर अपनी शक्खी के मुख से ऐसे वचन शुनकर भैपरतीती रानी को भगवान श्री राम की छमता पर विश्वाश हो गया अब मिटा विशाद हो और उनका विशाद उनका दुख मिटा शमाप्त हो गया और उनकी उदाशी बढ़ी अतिप्रीती और उनकी उदाशी उदाशी श्री राम के प्रती प्रीती में परिवर्तित हो गई श्री राम के प्रती इसनेह रूप में परिवर्तित हो गई ठीक है या फिर उनका दुख श्री राम के प्रती इस नेह के रूप में परिवर्तित हो गया ठीक है तो शक्षी बच्चन शुनी भै परतीती मिटा भी साधु बढ़ी यतित्रीती यानि हमनों इस लाइन का मतलब ये पढ़ा कि अपनी शक्षी के मुख से ऐसी बाते शुन कर रानी को भगवान श्री राम की जहमता पर विश्वाश हो गया और उनका दुख शमापत हो गया और उनकी उदाशी श्री राम के प्रती इसनेह रूप में परिवर्तित हो गई तब रामही बिलो की बैदेही तब तब उस समय यानि तब ही रामही श्री राम जी को बिलो की देखकर बैदेही बैदेही मतलब शीता जी तो उशी शमय या फिर तभी श्री राम जी को देखकर बैदे ही शीता जी शबय मतलब भय के साथ हिरदय तो शीता जी के हिरदय में भय व्याप्त हो गया अर्थात शीता जी का हिरदय भय से व्याकुल हो उठा क्यों? क्योंकि इतने बड़े-बड़े राजा धन उसने उठा पाये थे तो भगवान राम उठा पाएंगे या नहीं ये डर लग रहा था उनको और सीता जी भी चाहती थी कि उनका विवा भगवान राम से ही हो जा ले भी वो डर रहे थी कि अगर नहीं उठा पाए तो फिर हमारी शादी किस से होगी इनसे नहीं हो पाएगी तो सब है हिर्दय तो सीता जी क्या हिर्दय भी भैशे ब्याकुल हो उठा और बिन्ती और बिन्ती करने लगी जही तेही जही तेही मतलब होता है जिस जिस इसका मतलब सभी देवताओं से बिनती करने लगी तो इस लाइन का मतलब हमने पढ़ा कि तभी भगवान श्री राम को देख कर सीता जी का हर्दय भैशे व्याकुल हो उठा और वो शभी देवी देवताओं शे विन्ती करने लगी क्या बिंती करने लगी कि मनही मन मनाव यकुलानी हो प्रसन्न महेश भवानी करहु शफलया पनिशवकाई करिहते हरहु चाप गरुआई अब कहते हैं कि मनही मनही मतलब मनही मनमे मन मनाव अकुलानी अकुलानी मतलब व्याकुल होकर तो यहाँ पर कहा गया है कि शीता जी श्री राम को देखकर अकुलानी व्याकुल होकर मनही मन मनही मन में मनाव विन्ती कर रही है मना रही अथा देवताओं को मना रही अथा तुन से विन्ती कर रही है कि हो प्रसन हे प्रसन हो ये महेश भवानी महेश मतलब भगवान शिव जी और भवानी मतलब भवानी उनकी अरधांगनी ठीक है तो हे महेश भवानी आप हम पर प्रसन हो ये आप मुझ पर प्रसन हो ये ठीक है तो भगवान श्री राम को देखकर शीता ब्याकुल होकर मन ही मन विनती कर रही है कि हे महेश भवानी हो प्रशन आप मुझे पर प्रशन हो ये करहु शपल आपन शिवकाई ये लाइन क्लियर हो गई तो हमने इस लाइन का मतलब समझा कि अकुलानी का मतलब तुलसिदास जी कह रहे हैं कि सीता श्री राम को देखकर व्याकुल होकर मन ही मन विनती कर रही है कि हे महेश भवानी आप मुझे पर प्रशन हो ये करहु शपल और सफल कीजिए आपन शिवकाई आपकी जो शिवा की है मैंने अर्थात आज तक जो मैंने आपकी शिवा की है उसको शफल कीजिए अर्थात उसका फल मुझे दीजिए अर्थात हरन कर लीजिए खरहु कर ही तु हरहु यानि हरन कर लीजिए ठीक है चाप इस चाप की इस धनुष की गरवाई को इस भारीपन को और इस सिवधनुष के भारी पन का हरं हर कर लीजिए और हमारा हित करिए अर्थात हमारा कल्यान रखीजिए तो इस पूरे का मतलब हमने क्या पढ़ा कि करं सफल आपन से उकाई कि आज तक हमने जो आपकी शेवा की है सिता जी कहते हैं कि आज तक जो मैंने आपकी शेवा की है आज मुझे उसका फल दीजिए आप इस सिवधनुष की गरवाई को आप इस सिवधनुष के भारी पन का हरं कर लीजिए और करिहित और हमारा अर्थात और मेरा कल्यान कीजिए अच्छा इसे ऐसे भी पढ़ाया जा सकता है सीधा सीधा भी पढ़ सकते हैं कोई जरूरी ने एक उल्टा सीधा पढ़े इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि आज तक जो हमने आपकी शेवा की है आप उसका फल मुझे दीजिए और मेरा कल्यान कीजिए इस शिव धनुष के भारी पन का हरण कर लीजिए अगर आपको शिव धनुष नहीं याद रहता तो आप सीधा सीधा कह दीजिएगा कि इस धनुष के भारी पन का हरण कर लीजिए ठीक है गननायक बरदायक देवा हे गनेश वरदायक देवा आज ही के दिन के लिए की नहों की थी तुँआ शेवा आपकी शेवा आज ही के दिन के लिए हमने आपकी शेवा की थी अर्थात सीता जी कहती है गणेश भगवान से कि हे गणनायक बरदायक वरदान देने वाले भगवान गणेश का नाम है गणनायक ठीक है तो गण की जगा पर आना जोड़ दीजेगा बस उसके बाद नायक जोड़ दीजे गणनायक तो हे गणनायक वरदान देने वाले देव आज लगे आज ही के दिने के लिए की नहों हमने की थी तुर शेवा आपकी शेवा की थी बार बार बिंती हमारी बार बार आपशे बिंती है शुनि मोरी आप मेरी बिंती को शुन लीजिए करव चाप आप इस चाप की गरुता को आप इस चाप के आप इस धनुष के गरुता गरुता मतलब होता है भारी पन तो इस गुरता को इस चाप के इस शिव धनुष के या फिर इस धनुष के भारीपन को अत्यन्त थोड़ा कर दीजिए अर्थात आप इस धनुष के भारीपन को अत्यधिक कम कर दीजिए ठीक है तो हम आप से बार बार विन्ती करते हैं अर्थात मेरी आप से बार बार यही विन्ती है और शुनी मोरी और आप कृपा करके मेरी इस विन्ती को शुन लीजिए हे गणेस आप इस धनुष की गुर्ता को आप इस धनुष के भारी पन को अत्यधिक कम कर दीजिए आगे चले तो पूरा क्लियर हो गया होगा मेरे खहाल से अगर दिक्कत है तो यहाँ पर सिधा सिधा की हे गणनायक वर्दान देने वाले देव आज ही के दिन के लिए मैंने आपकी शेवा की थी और मेरी बार बार आपसे विन्ती है आप क्रिपा करके मेरी विन्ती शुन लीजिए आप इस धनुष की भारी पन को या फिर आप इस धनुष के भारी पन को अत्यधिक कम कर दीजिए अगर इस दोहे के प्रसंग की बात करें तो इसका प्रसंग सिधा सिधा होगा कि इस पध्यांस में सीता जी बार बार श्री राम को देख रही है और अपने मन को धैरे बधा रही है तो देखी देखी अब भगवान श्री राम धनुस तोड़ने के लिए मन्च पर खड़े हैं और सीता जी देखी देखी उन्हें बार बार देख रही है रगवीरतन रगवीरतन यानि उनके शरीर को निहार रही है तो इसको ऐसे लिखेंगे कि भगवान श्री राम धनुस तोड़ने के लिए मन्च पर खड़े हैं और सीता जी उन्हें बार बार देख रही है अर्थात भगवान श्री राम के शरीर को देख रही है अशुर मनाव शुर मतलब होता है देवता मनाव मतलब मना रही है मनाना जैसे कोई रूठ जा तो आप उसको मनाते हैं तो शुर मनाव और देवताओं को मना रही है, किसलिए मना रही है, मनोवांचित वर प्रदान करने के लिए, ठीक है, मनोवांचित वर मतलब उनका जो मन में वर है, उनके मन में जो इच्छा है, वो चाहते हैं वो पूरी हो जाए, तो मनोवांचित वर प्रदान करने के लिए वो देवताओं को मना रही है धरी धीर और धैर्य धारण कर रही है धर्य धारण करके देवताओं को मनोवणचित वरदान प्रदान करने के लिए मना रही है भरे बिलोचन प्रेम जल भरे बिलोचन प्रेम जल बिलोचन मतलब नेत्र भरे मतलब भरे हुए है प्रेम जल यानि प्रेम रूपी जल अर्थात उने के नेत्रों में प्रेम रूपी जल भरे हुए है अर्थात प्रेम रूपी आर्शु भरे है पुलकावली शरीर और पुलक कोई लिए तो क्या पढ़ा आपने कि भगवान श्रीरीर राम धनुस्तोर्ण के लिए मचपर खड़े हैं और मताश्रीटा भगवान श्रीराम के तन को भगवान श्रीराम को बार बार देख रही हैं और धर्य धीर मतलब धैर्य धारण करना और धैर्य धारण करके देवताओं को मनों वांचित वर्दान प्रदान करने के लिए मना रही हैं उनकी याँखों में प्रेम रूपी आशु भरे हैं तथा उनका शरीर रोमांच से भर गया है तो आज की इस वीडियो में हम यहीं तक पढ़ेंगे इसके सेकंड पार्ट के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर लीजेगा धनुश भंग डिजायर पॉइंट इतना लिखकर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो आपको इसका सेकंड पार्ट भी मिल जायेगा इस वीडियो में बहुत स्लोली और बहुत एक्स्प्लेयन करके यानि एक एक चीज को तीन तीन बार समझा करके पढ़ाया है ताकि कोई भी दिक्कत ना हो इसलिए इसे एक बार खुद से जरूर पढ़ लीजेगा ताकि जब हम इसके आगे चले तो आपको बिलकुल भी दि शेयर कीजिएगा ताकि वो भी शेलाब ले सके पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद करें